तो चलिए आज हम बहुत ही टेस्टी आलू मटर की सब्ज़ी बनाते हैं। उसके लिए हमने आधा के जी आलू को लिया है। आलू मैंने सबसे छोटे साइज़ वाले लिए है। थोड़े से हमने मटर को भी लिया है। दोनों को हमने अच्छे से धो लिया है। इसे कुकर में डाल के इसमें हम डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। इसे हम गैस पे चढ़ा लेते हैं। ढक्कन बंद करके इसमें हमें तीन सीटी लगवा लेनी है। जब तक आलू उबल रही है, हम मसाले बना लेते हैं। चार चम्मच दही में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, चार चम्मच पानी डाल के इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप लोग से रिक्वेस्ट है, यदि आज की वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते, बिल्कुल फ्री होता है। यहाँ हमने एक प्याज और थोड़े से हरी पत्ती वाले प्याज को भी लिया है। सभी को मैंने अच्छे से छील के धो लिया था। इसे भी हम छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। सारे प्याज को हमें ऐसे ही बारीक काट के तैयार कर लेना है। सारे प्याज को हमने काट के तैयार कर लिया है। इधर आलू हमारे उबल चुकी है, कुकर का प्रेशर भी ख़त्म हो चुका था। आलू और मटर हमारे अच्छे से उबल चुके हैं, इसका हमने पानी निकाल दिया है। ठंडा होने पर हम इसे छील लेंगे। मटर को उबाल देने में से छीलने में बड़ा आसानी मिलता है। सारे मटर को हमने छील के तैयार कर लिए हैं। आलू को भी हम हाथों या चाकू की मदद से छील लेंगे। सारे आलू को हमने छील के तैयार कर लिया है। अब एक फॉक या फिर टूथपिक की मदद से हम इसमें होल कर लेंगे ताकि मसाले जितने सारे हों अंदर चले जाएं। यहाँ हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा लिया है। इसमें हम पाँच चम्मच सरसों तेल डालेंगे। आप जो तेल खाते हैं वही तेल डालें। आधा चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता को हम तोड़ के डाल लेंगे। यहाँ हमने प्याज, एक चम्मच कूटी हुई लहसुन अदरक और दो हरी मिर्च को लिया है। सभी को हम एक साथ ही डाल लेंगे। इसे हमें धीमी आंच पे पाँच से छः मिनट भून लेना है। प्याज हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें हम आलू को डाल लेते हैं। आलू को भी हम धीमी आंच पे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। ये सब्ज़ी खाने में इतना टेस्टी लगता है कि पेट तो भर जाएगा, लेकिन इस सब्ज़ी से मन नहीं भरेगा। ये घर में तो सभी को पसंद आएगी। आलू भी हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम मसाले वाले जो हमने पेस्ट तैयार किया था, उसे डाल देते हैं। और इसे भी हम छः से सात मिनट धीमी आंच पे भून लेंगे, ताकि मसालों का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। मसाले भी हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम मटर को डाल लेते हैं। मटर को भी हमें दो से तीन मिनट धीमी आंच पे भून लेना है। आलू, मटर, प्याज सारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम पौना गिलास पानी डालेंगे। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उतना ही आप पानी डालें। इसे हम अच्छे से चला लेते हैं। अब हम इसे ढक के सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। सात से आठ मिनट हो चुके हैं। सब्ज़ी हमारे अच्छे से पक चुकी है। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये हमारी सब्ज़ी देखने में ही इतनी अच्छी है तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।